स्वागत है दोस्तों, आज 25 मार्च 2023 शनिवार का दिन। आज के मुख्य समाचार, बड़ी खबरें, देश और दुनिया का ताजा अपडेट लेकर हाजिर हो चुके हैं। देश के अलग अलग राज्यों की ओर से, सरकारों की ओर से महत्वपूर्ण अपडेट आ चुका है। नए नियम, बड़ी घोषणा और बड़ा ऐलान के बारे में अपडेट जानकारियां देखने वाले हैं। वीडियो को आप पूरा ध्यान से आखिर तक जरूर देखते रहिएगा। हमारी टीम की मेहनत और मोटिवेशन के लिए भी प्लीज इस वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम विलंब के शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर। सरकारी कर्मचारियों से शुरुआत करते हैं। केंद्र ने महंगाई भत्ता बढ़ा दिया है। केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दे दिया है। केंद्रीय कैबिनेट ने केंद्र सरकार को महंगाई भत्ते की एक अतिरिक्त किस्त जारी करने की मंजूरी दे दी है। कैबिनेट ने सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी करने का फैसला किया है। शुक्रवार शाम को हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक के बाद यह फैसला लिया गया और ऐसे में अब केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को काफी राहत मिली है। कैबिनेट ने एक जनवरी 2023 से केंद्र सरकार के कर्मचारियों को महंगाई भत्ते और पेंशनरों को महंगाई राहत की अतिरिक्त किस्त जारी करने की मंजूरी दे दी है। वहीं पुरानी पेंशन की मांग के बीच केंद्र ने बड़ा ऐलान किया है। सरकारी कर्मचारियों की पेंशन को लेकर कमेटी बनेगी, यानी पुरानी पेंशन स्कीम को फिर से लागू करने की मांग करने वाले कर्मचारियों के लिए भी यह बड़ा अपडेट आया है। विपक्ष लगातार पुरानी पेंशन स्कीम को मुद्दा बनाता रहा। देश में एक जनवरी 2004 से एनपीएस यानी नई पेंशन स्कीम लागू है। वित्त मंत्री ने कहा कि वित्त सचिव के नेतृत्व में इसको लेकर एक कमेटी बनाई जाएगी और ये कमेटी नई पेंशन स्कीम का रिव्यू करेगी। कर्मचारियों के लिए पेंशन से संबंधित मुद्दों पर गौर करने के लिए समिति गठित करने का प्रस्ताव रखा गया है। इसके अलावा दोस्तों, मोदी कैबिनेट ने एक और बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने नौ करोड़ उनसाठ लाख लोगों को बड़ी राहत दी है। उज्ज्वला योजना का जो लाभ है वो एक साल के लिए बढ़ाया गया है, यानी देश के नौ करोड़ साठ लाख लाभार्थी हर सिलेंडर पर दो सौ रुपए की सब्सिडी अब एक साल तक और ले पाएंगे। सब्सिडी पर लाभार्थी बारह सिलेंडर ले सकते हैं। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को यह फायदा मिलेगा। हर गैस सिलेंडर पर उन्हें दो सौ रुपए की सब्सिडी देने का निर्णय लिया गया, जिसे अब एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। वहीं राहुल गांधी की संसद सदस्यता भी खत्म हो गई है। फैसले के तीन घंटे बाद उन्होंने कहा, भारत की आवाज के लिए लड़ रहा हूं, हर कीमत चुकाने को तैयार। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की संसद सदस्यता शुक्रवार दोपहर करीब ढाई बजे रद्द कर दी गई। वह केरल के वायनाड से लोकसभा सदस्य थे। लोकसभा सचिवालय ने पत्र जारी कर इस बात की जानकारी दी है। राहुल गांधी की सदस्यता रद्द होने को लेकर देश भर में प्रदर्शन की तैयारियों में कांग्रेस, इस तरह की बड़ी खबरें आ रही हैं। राहुल पर एक्शन के बाद अब कांग्रेस का कैंपेन डरो मत। कांग्रेस सोमवार से ही संविधान बचाओ आंदोलन शुरू करेगी। ब्लॉक से लेकर राजधानी तक प्रदर्शन किया जाएगा। वहीं अपडेट आ रहा है कि आज शनिवार को राहुल गांधी मीडिया को संबोधित भी करेंगे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की लोकसभा की सदस्यता खत्म कर दी गई। राहुल गांधी ने मोदी सरनेम को लेकर टिप्पणी की थी, जिस पर सूरत की कोर्ट ने मानहानि के मामले में राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई थी। वहीं लोकसभा सचिवालय ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए उन्हें अयोग्य करार दिया है और ऐसे में अब राहुल गांधी की संसद सदस्यता खत्म हो गई है और इसी के खिलाफ कांग्रेस ने सोमवार से संविधान बचाओ आंदोलन का ऐलान किया है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, अपडेट खबर। यूएपीए कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाया है और कहा कि अब प्रतिबंधित संस्था का सदस्य होने पर भी कार्रवाई होगी। मतलब कि अब गैर कानूनी संगठन का सदस्य होना भी अपराध माना जाएगा। सुप्रीम कोर्ट का यह बड़ा फैसला है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गैर कानूनी संगठन का सदस्य होना ही यूएपीए के तहत कार्रवाई का आधार बन सकता है। वहीं आपको बता दें, आज कर्नाटक दौरे पर आएंगे PM Modi.
दावणगेरे में विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री narendra modi शनिवार को कर्नाटक के दौरे पर हैं। यहाँ पर कई कार्यक्रमों में भाग लेंगे। कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन भी किया जाएगा। आपको बता दें, इस साल प्रधानमंत्री मोदी जी का यह सातवां कर्नाटक दौरा है। कर्नाटक में इसी साल विधानसभा चुनाव भी होने हैं, जिसकी घोषणा कभी भी चुनाव आयोग कर सकता है। वहीं आपको बता दें, प्रधानमंत्री narendra modi जी शुक्रवार को वाराणसी दौरे पर पहुंचे थे। संपूर्णानंद विश्वविद्यालय में उन्होंने देश के पहले रोपवे के साथ ही 1800 करोड़ के 28 से ज्यादा प्रोजेक्ट का शिलान्यास और लोकार्पण किया है। बड़ी खबर है, खुश खबर है, टैक्स पेयर्स को सरकार ने एक और राहत दी है। अब सात लाख से अधिक इनकम पर भी नहीं लगेगा टैक्स। बजट 2023 में सरकार ने नौकरी पैसा लोगों को बड़ी राहत देते हुए इनकम टैक्स में बदलाव किया था। सरकार ने न्यू टैक्स रिजिम के साथ लोगों को राहत दी थी। सरकार ने न्यू टैक्स रिजिम में बदलाव करते हुए सात लाख रुपए तक के इनकम को टैक्स से बाहर रखा है। उत्तर प्रदेश से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है, किसानों को योगी सरकार ने बड़ी सौगात दी है। एक अप्रैल से सिंचाई की बिजली मुफ्त मिलेगी, बिल नहीं भरना होगा। यानी UP में योगी सरकार ने शुक्रवार को किसानों के लिए बड़ा ऐलान किया। एक अप्रैल से किसानों को नलकूप से सिंचाई करने के लिए बिजली फ्री में मिलेगी। किसानों को इसका बिल नहीं देना होगा, जो भी बिल आएगा उसका भुगतान योगी सरकार करेगी। बड़ी खबर आ रही है, अब देश की राजधानी में अमृतपाल की मौजूदगी के सुराग मिले हैं। इस तरह की मीडिया रिपोर्ट्स और खबरें हैं। दिल्ली पुलिस भी अलर्ट है। उत्तर प्रदेश पुलिस में पैंतीस हजार कांस्टेबल भर्ती को लेकर भी नया अपडेट आया है। हालिया अपडेट के अनुसार बोर्ड भर्ती के लिए परीक्षा आयोजित कराने को लेकर फिर से विज्ञापन जारी करने वाला है और इसे लेकर अप्रैल माह के पहले सप्ताह में इसकी कवायद शुरू की जाएगी। इस तरह की रिपोर्ट्स और खबरें सामने आ रही हैं। परीक्षा आयोजित करने को लेकर एजेंसी के चयन को लेकर अपडेट चल रहे हैं। फाइनल होते ही भर्ती का आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। दिल्ली से जुड़ी अपडेट खबर, छात्रा से दुष्कर्म के बाद एमसीडी ने स्कूलों को निर्देश जारी कर दिया है। चपरासी, सफाई कर्मचारियों और प्रिंसिपल के लिए भी आदेश जारी हुए हैं। पूर्वी दिल्ली में एक स्कूल में पांचवी कक्षा की छात्रा के साथ हुई घटना को देखते हुए दिशा निर्देश जारी हुए हैं और इसमें शिक्षकों से लेकर अभिभावकों और स्कूल के कर्मचारियों के साथ साथ प्रधानाचार्यों के लिए भी दिशा निर्देश जारी हुए हैं। और इसमें इस बात का जोर दिया गया कि स्कूल में तैनात चपरासी, चौकीदार या अन्य कर्मचारी ड्यूटी ना हो तो स्कूल में मौजूद ना हो, यानी अगर उनकी ड्यूटी नहीं है तो स्कूल में उन्हें नहीं रहना है और न ही किसी कमरे का उपयोग करना है। जो स्कूल का कमरा उपयोग में नहीं है उसको ताले से बंद रखा जाएगा और उसकी चाबी प्रधानाचार्य के पास होनी चाहिए। और तो और दिशा निर्देशों में यह भी कहा गया कि स्कूल शुरू होने के पंद्रह मिनट पहले स्कूल का जो पूरा स्टाफ है वो पहुंच जाना चाहिए और स्कूल की छुट्टी के समय पंद्रह मिनट बाद तक विद्यालय में स्टाफ रहेगा। इसके अलावा विद्यालय के समय में कोई भी अध्यापक या अध्यापिका किसी भी कार्य से स्कूल से बाहर जाते हैं तो उसकी पूरी जिम्मेदारी स्कूल प्रिंसिपल की होगी। स्कूल में आने जाने वाले व्यक्तियों के लिए विवरण पंजिका रखी जाएगी, डिटेल सारी उसमें मेंशन होगी। स्कूल में अभिभावकों के आने का समय भी निर्धारित होगा। प्रत्येक बच्चे के घर का पता और उनके अभिभावक का फोन नंबर भी स्कूल के पास होना चाहिए और सभी बच्चों के गले में फोटो समेत I card भी होना चाहिए। वहीं अगर स्कूल में महिला कर्मचारी, सफाई कर्मचारी है तो ये सुनिश्चित हो कि उसकी मदद उसका बेटा या कोई भी अन्य व्यक्ति ना करें। इस तरह के निर्देश जारी हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, बड़ी खबर, एनएचएआई ने UP के कई जिलों में टोल दरों में बढ़ोतरी कर दी है और नई टोल दरें एक अप्रैल से लागू हो जाएगी। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण लखनऊ ने एक अप्रैल 2023 से टोल की बढ़ी हुई दरें लागू करने का फैसला किया है। मध्य प्रदेश में महाकाल भक्तों के लिए भी बड़ी खुश खबर आ रही है। देश का सबसे बड़ा अन्न क्षेत्र बनने जा रहा है। रोज एक लाख लोग यहाँ पर भोजन कर पाएंगे, इस तरह की व्यवस्थाएं की जा रही है। भगवान महाकाल के दर्शन के लिए देश भर से आने वाले श्रद्धालुओं को प्रसादी ग्रहण करने के लिए भोजनशाला का यहाँ पर निर्माण किया जा रहा है। एक समय में 2000 से अधिक लोग बैठकर भोजन कर सकेंगे, इस तरह की महाकाल की रसोई बनाई जा रही है। रोजाना एक लाख लोगों के भोजन करने की व्यवस्थाएं होगी। बड़ी खबर है, कर्नाटक की बोम्मई सरकार ने चार प्रतिशत मुस्लिम आरक्षण को खत्म किया है। वोकालिगा और लिंगायत समुदाय में कोटा जोड़ दिया गया है। सीएम बसवराज बोम्मई ने कहा कि कर्नाटक कैबिनेट ने अल्पसंख्यकों के लिए चार प्रतिशत आरक्षण खत्म करने का फैसला किया है। अब उन्हें आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी ईडब्ल्यूएस के तहत लाया जाएगा। बड़ी खबर आ रही है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को लेकर, भूकंप को लेकर। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में शुक्रवार को भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर भूकंप के झटकों की तीव्रता चार दशमलव शून्य थी। बताया जा रहा है कि यह भूकंप सुबह साढ़े दस बजे के लगभग आया। शुक्रवार की यह घटना है। साथ ही स्टॉक मार्केट न्यूज अपडेट है। बाजार में लगातार दूसरे दिन गिरावट जारी रही। निफ्टी सत्रह हजार के नीचे फिसल गया। वहीं बड़ी अपडेट खबर है, अब दो मिनट में घर पर तैयार हो जाएगी मस्त चिल्ड बियर। दुनिया का पहला बियर पाउडर बन गया है। पूर्व जर्मनी में बना यह बियर पाउडर अपनी तरह का पहला आविष्कार है, यानी इससे पहले आज तक कभी भी बियर को पाउडर के रूप में नहीं बनाया गया। लेकिन अब इस बियर पाउडर को साल के अंत तक मार्केट में उतार दिया जाएगा और बस दो मिनट में बियर तैयार हो जाएगी। ड्राइविंग लाइसेंस से जुड़ा बड़ा अपडेट आ रहा है। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए नया नियम जारी हुआ है। उत्तर प्रदेश में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना अब उतना आसान नहीं होगा। सड़क हादसों के बढ़ते मामलों को देखते हुए शासन ने ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने की प्रोसेस में बदलाव कर दिया है। अब अस्थायी लाइसेंस से पहले आवेदक को एक माह की ट्रेनिंग लेनी होगी। ट्रेनिंग का प्रमाण पत्र आवेदन के साथ में लगाना होगा, तभी ड्राइविंग लाइसेंस मिल पाएगा। ट्रेनिंग के लिए स्कूल खोलने की प्रक्रिया भी विभाग ने शुरू कर दी है। अभी तक इस तरह की अनिवार्यता नहीं थी। वही दोस्तों, नासा ने एक बड़ी चेतावनी जारी की है। धरती पर सबसे बड़ा खतरा मंडरा रहा है। अंतरिक्ष से बड़ी मुसीबत आ सकती है। अंतरिक्ष की चट्टानों के धरती से टकराने का खतरा तीन गुना ज्यादा हो गया है और अगर ये चट्टानें पृथ्वी से टकराई तो परमाणु बम के मुकाबले दस गुना ज्यादा तबाही हो सकती है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी के मुताबिक रिसर्च के दौरान उन्हें पता चला कि चट्टान की तरह दिखने वाले क्षुद्र ग्रह यानी एस्टेरॉयड धरती से टकराकर बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं। एक अप्रैल से ऑनलाइन गेम खेलना महंगा पड़ेगा, नए नियम लागू होने जा रहे हैं। दरअसल ऑनलाइन गेमिंग एप्लीकेशन पर टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स यानी टीडीएस अब एक अप्रैल 2023 से लागू हो जाएगा। मुंबई में मेट्रो से यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए गुड न्यूज आई है, अच्छी खबर है। मेट्रो यात्रियों के लिए अनलिमिटेड ट्रिप पास की एक विशेष सुविधा शुरू की गई है। अगर कोई भी यात्री मुंबई वन कार्ड लेना चाहता है तो मुंबई मेट्रो के टिकट काउंटरों और कस्टमर केयर काउंटरों पर न्यूनतम दस्तावेजों के साथ अपना Mumbai one national common mobility card आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, रिचार्ज करवा सकते हैं। अस्सी रुपए में अनलिमिटेड ट्रिप मिलेगी, किराए में पंद्रह प्रतिशत की छूट भी मिलेगी। वहीं उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा विभाग के अनुपस्थित सोलह हजार शिक्षकों पर कार्रवाई शुरू हो गई है। शासन ने सभी बीएसए को निर्देश जारी कर दिए हैं। उत्तर प्रदेश के प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में बिना सूचना गायब सोलह शिक्षकों पर कार्रवाई शुरू हो गई है। साथ ही अपडेट खबर है, कोलकाता में चार दिवसीय प्रथम बंगाल अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव शुरू हो गया है। ये महोत्सव 27 मार्च तक चलेगा। इसमें 10 फीचर फिल्में और 26 लघु फिल्में दिखाई जाएगी। छत्तीसगढ़ की गोधन न्याय योजना को नेशनल अवार्ड मिलेगा। दिल्ली में 25 मार्च को CSI SIG e governance award मिलेगा। मंदी को ध्यान में रखते हुए रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने भी बड़ा फैसला लिया है। RBI द्वारा शुक्रवार को जारी समय सारणी के अनुसार अगले वित्त वर्ष की पहली द्विमासिक नीति की बैठक तीन, पांच और छह अप्रैल को होगी, यानी बैठकों का शेड्यूल जारी हो गया है। RBI की मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी की द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा के लिए अगले वित्त वर्ष में दो हजार तेईस चौबीस में छह बैठकें होंगी। वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बड़ा फैसला लिया है। अमेरिका में आए बैंकिंग संकट के बाद वित्त मंत्री ने बड़ा फैसला लिया। सरकार ने ये प्लान बनाया है। वित्त मंत्री ने आज 25 मार्च को सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के प्रमुखों से मिलने का फैसला लिया, यानी भारत में आने वाले समय में इस तरह की स्थितियां पैदा ना हो, इसी को ध्यान में रखने के लिए सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है। हरियाणा में सीएम ने अधिकारियों की ड्यूटी लगाई है। अब हर रोज पब्लिक को देने होंगे दो घंटे। जी हां दोस्तों, हरियाणा के मुख्यमंत्री बजट पेश करने के बाद से ही एक्टिव मोड में दिखाई दे रहे हैं। सीएम ने बैठक में अधिकारियों की पब्लिक डीलिंग के लिए ड्यूटी लगाई है और उन्होंने कहा कि अब हर रोज दो घंटे सुबह ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक पब्लिक से रूबरू होना पड़ेगा और इस दौरान सरकार की ओर से इन दो घंटों में कोई भी वीडियो कॉन्फ्रेंस या बैठक भी आयोजित नहीं की जाएगी, आम जनता को सुना जाएगा। यूएस से जुड़ी बड़ी खबर, नौकरी का आवेदन कर सकेंगे पर्यटन, व्यापार, वीजा धारक। नौकरियों की अर्जी के साथ ही साक्षात्कार में शामिल हो सकेंगे। हर साल विदेशों से अमेरिका जाकर नौकरी करने वाले लोगों को बड़ी राहत मिली है। अमेरिका ने यह बड़ी घोषणा की है कि व्यापार या पर्यटन वीजा यानी बी वन और बी टू पर देश की यात्रा करने वाले लोग अमेरिका में न सिर्फ नई नौकरियों के लिए आवेदन कर सकते हैं बल्कि इंटरव्यू में भी शामिल हो सकते हैं। हालांकि ऐसे वीजा धारकों को नई नौकरी शुरू करने से पहले अपना वीजा बदलवाना जरूरी होगा। बड़ी खबर आ रही है, यमुनोत्री धाम के पैदल मार्ग पर घोड़े और खच्चरों से जाने के लिए इस बार तीर्थ यात्रियों को जानकी चट्टी से यमुनोत्री धाम जाने और वापस आने के लिए पच्चीस सौ रुपए देने होंगे। डंडी कंडी से जाने के लिए आठ हजार रुपए देने होंगे। दिल्ली मेट्रो से सफर करने वालों के लिए भी बड़ा अपडेट आ रहा है। मेट्रो यात्री जल्द ही नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड का इस्तेमाल कर पाएंगे। मध्य प्रदेश में लाडली बहनों का आवेदन लेने सरकार खुद आएगी घर, दलालों से सावधान रहना होगा। इस योजना को लेकर मध्य प्रदेश के सभी जिलों में व्यापक पैमाने पर तैयारियां की जा रही हैं। छत्तीसगढ़ राज्य के तेईस लाख किसानों के लिए बड़ी खबर आ रही है। किसान भाइयों के bank खातों में करोड़ों रुपए ट्रांसफर होने वाला है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने रविवार को कांकेर जिले में आयोजित एक सभा में किसान न्याय योजना की चौथी किस्त जारी करने की घोषणा की है। वह आपको बता दें, महाअष्टमी पर सात सौ साल बाद बनेगा ग्रहों का महासंयोग। ज्योतिष शास्त्र के जानकारों के अनुसार इस बार चैत्र नवरात्रि की अष्टमी तारीख बेहद ही खास होने वाली है, क्योंकि महाअष्टमी पर ग्रहों का अद्भुत संयोग बन रहा है और खास बात यह कि यह शुभ संयोग सात सौ साल बाद बनने जा रहा है। दरअसल गुरु इस समय अपनी राशि मीन में विराजमान है और अट्ठाईस मार्च को मीन राशि में ही अस्त होंगे। इसके बाद मेष राशि में बुध का गोचर होने जा रहा है। वहीं सूर्य मीन राशि और शनि अपनी राशि कुंभ में विराजमान है। इसके अलावा शुक्र और राहु मेष राशि में विराजमान है और इस तरह से महाअष्टमी के दिन छह बड़े ग्रह चार राशियों में विराजमान होंगे, जिसके प्रभाव से महासंयोग का निर्माण हो रहा है। मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि और मीन राशि के जातकों के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहेगा। चलिए बड़ी खबर आ रही है टेक्नोलॉजी से और आसान बनेगा दिव्यांगजनों का जीवन। ग्रेटर नोएडा में इंडिया एक्सपो। देश और दुनिया में कई दिव्यांग हैं और इन दिव्यांगों की सहूलियत के लिए अब नए नए इनोवेशन होने लगे हैं और अब वैज्ञानिकों ने कई ऐसे अद्भुत इक्विपमेंट्स ईजाद कर लिए हैं जिनके उपयोग दिव्यांगों के जीवन को और आसान बनाते हैं। ऐसे कई तरह के इक्विपमेंट्स हैं जिन्हें आप इस एक्सपो में देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। तीन दिनों तक चलने वाले इस इंडिया एक्सपो में आपको ये मौका मिलेगा। तेईस मार्च से इसकी शुरुआत हो चुकी है और 25 मार्च तक ये ग्रेटर नोएडा में इंडिया एक्सपो मार्ट में किया जा रहा है। गुड न्यूज आ रही है, मुरादाबाद में बनेगा कार्गो टर्मिनल। देश और विदेश के कारोबारियों को नई उड़ान मिलेगी। प्रधानमंत्री गति शक्ति मिशन के तहत मुरादाबाद में गति शक्ति कार्गो टर्मिनल के निर्माण का रास्ता साफ हो गया। मध्य प्रदेश में पहली बार टेस्ट ट्यूब बेबी से देसी नस्ल के गायों का जन्म होगा। मध्य प्रदेश के सागर जिले में पहली बार टेस्ट ट्यूब एनिमल बेबी होगा और ये प्रयोग राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत किया जा रहा है, जिसका काम भी शुरू हो गया। उत्तराखंड से जुड़ा अपडेट है, नैनीताल से हल्द्वानी शिफ्ट होगा हाईकोर्ट। केंद्रीय विधि एवं न्याय मंत्रालय ने मंजूरी दे दी है। चालीस लाख किसान भाइयों को मोदी सरकार ने तोहफा दिया। जूट पर न्यूनतम समर्थन मूल्य तीन सौ रुपए बढ़ा दिया गया है और इस फैसले से चालीस लाख किसान भाइयों को फायदा मिलेगा। ट्विटर यूजर्स के लिए भी बुरी खबर आ रही है। एक अप्रैल से ब्लू टिक हटाएगी कंपनी, सभी को भुगतान करना होगा। इसके अलावा व्हाट्सएप में अब शॉर्ट वीडियो मैसेज फीचर भी जुड़ने वाला है। अब फ्रांस भी टिकटॉक के प्रयोग पर प्रतिबंध लगाने जा रहा है। सरकार ने लोक सेवकों के पेशेवर फोन पर टिकटॉक जैसे मनोरंजक ऐप पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है। फ्रांस से जुड़ा अपडेट है। इग्नू में भी जॉब निकली हुई है। जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मंगाया गया है। इकतीस मार्च तक बैंकों में छुट्टी नहीं रहेगी, रविवार को भी काम होगा। वित्त वर्ष दो हजार बाईस तेईस समाप्त होने में अब कुछ ही दिन शेष रह गए। एक अप्रैल के साथ ही नए फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत हो जाएगी। क्लोजिंग को देखते हुए RBI ने सभी बैंकों को रविवार को भी खुले रहने के निर्देश दिए हैं। इकतीस मार्च मौजूदा वित्त वर्ष का आखिरी दिन होता है और इस दिन बैंकों में क्लोजिंग का काम होता है। RBI ने सभी बैंकों को सरकारी लेन देन के लिए शाखाएं खोलने के आदेश जारी किए हैं। हालांकि ग्राहकों के लिए इस दिन बैंकों में कामकाज नहीं होगा, लेकिन bank ब्रांच में चेक जमा हो सकेंगे और इसके साथ ही ऑनलाइन बैंकिंग की सुविधा मिलेगी। इकतीस मार्च के बाद लगातार दो दिन यानी एक और दो अप्रैल को बैंकों में कामकाज नहीं होगा। वही दोस्तों, भारत में जिस तरह से आधार कार्ड की व्यवस्था है, इसी तरह से अब फिलीपींस और मोरक्को ने भी इसकी शुरुआत की है। भारत में आधार कार्ड साल दो हज़ार नौ में आ गया था, इस सरकार ने इसकी शुरुआत कर दी थी, लेकिन फिलीपींस और मोरक्को ऐसे देश है जहां पर अब इस तरह की सुविधाएं शुरू होने जा रही हैं। राजधानी में भी लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। बीते चौबीस घंटे में एक सौ बावन नए मामले सामने आए। हिमाचल प्रदेश में बड़ा अपडेट आ रहा है। अब चालीस साल के पट्टे पर मिलेगी जमीन, हजारों पदों को भरने की भी मंजूरी। हिमाचल प्रदेश में उद्योग लगाना हो या फिर अन्य अधिकृत काम करने हो, इनके लिए अब निन्यानवे नहीं चालीस साल के पट्टे पर ही जमीन मिलेगी। लीज को लेकर यह बड़ा अपडेट मिलेगा। इसके अलावा अब तृतीय श्रेणी कर्मचारियों की भर्ती राज्य लोक सेवा आयोग से होगी। वहीं हरियाणा से जुड़ी खबर आ रही है, पंद्रह अप्रैल तक विशेष गिरदावरी पूरी करनी होगी, मई तक मुआवजा देने के आदेश दिए गए हैं। मध्य प्रदेश में पांच हजार वर्ग फीट से बड़े मकानों के भवन अनुज्ञा की जांच होगी। एक अप्रैल से प्रदेश भर में इस तरह का अभियान चलेगा। संघ लोक सेवा आयोग ने राष्ट्रीय रक्षा अकादमी और नौसेना अकादमी परीक्षा फर्स्ट दो के लिए एडमिशन कार्ड जारी कर दिए हैं। एनडीए फ़र्स्ट परीक्षा 2023 के एडमिशन कार्ड जारी हो गए हैं। अब बात करते हैं दोस्तों gold price today, silver price today, सोने चांदी के भाव। शुक्रवार सुबह सोना उनसाठ हजार तीन सौ सत्तर रुपए प्रति दस ग्राम पर रहा, वहीं चांदी का भाव उनसत्तर हजार पांच सौ अट्ठाईस रुपए प्रति किलोग्राम पर रहा है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों Weather न्यूज एंड एनालिसिस में संपूर्ण भारत का आज 25 मार्च 2023 का मौसम पूर्वानुमान। मौसम की जानकारी का ताजा अपडेट आया है। अगले 24 घंटों के दौरान पंजाब, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, आंतरिक तमिलनाडु और दक्षिण केरल में हल्की से मध्यम बारिश होने की उम्मीद है। गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में भी छिटपुट बर्फबारी हो सकती है। वहीं दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश, विदर्भ, तेलंगाना, तटीय आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड और लद्दाख में हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। आज के मुख्य समाचार अपडेट में फिलहाल बस इतनी खबरें। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।